जय हिंद, स्वागत है आप सभी का। तो देखिएगा Bro Gref में जो आपका SKT यानी कि स्टोर कीपर टेक्निकल का एग्ज़ाम है वो आपका 18 दिसंबर को कंप्लीट हो चुका है। लेकिन इस एग्ज़ाम के बारे में कुछ यहाँ पर जानकारी सामने आई है कि यहाँ पर जो आपका पेपर है वो अब की बार भी आपका लीक हुआ है। तो क्या पिछली बार की तरह अब के बार भी जो आपका एग्ज़ाम है वो कैंसिल हो सकता है या फिर नहीं? अगर कैंसिल नहीं होगा तो इसका जो रिज़ल्ट है वो कब आएगा, और साथ ही साथ में इसी पोस्ट के साथ जो दूसरी पोस्ट है एक ही भर्ती की DES यानी कि ड्राइवर इंजन स्टैटिक, इन दोनों का रिज़ल्ट कब आने वाला है, इस एग्ज़ाम के बारे में क्या अपडेट है, चलिएगा डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा ADVT number zero two slash two zero double two में ये टोटल आपकी वो दो पोस्ट हैं जो आउट की गई थी और इनका एग्ज़ाम भी आपका कंडक्ट हो चुका है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जो SKT का पेपर है क्या वो आपका लीक हुआ है या फिर नहीं, ये सबसे आपका मेन मुद्दा है। तो मेरी एक बात ध्यान से सुन लीजिए, जो भी मैं आपको एक एक शब्द बोल रहा हूँ उसको नोट कर लीजिएगा। Bro Gref के बारे में आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि जो भी आपको हम अपडेट देते हैं बिल्कुल आपकी रियल, बिल्कुल ऑथेंटिक जो ऑफिशियल जानकारी होती है वही आपको हम प्रोवाइड कराते हैं। तो फिलहाल में अपडेट क्या है, जो ऑफिशियल अगर मैं आपके जानकारी की बात करूं तो अभी तक पेपर लीक के बारे में कोई भी आपकी जानकारी नहीं है, यानी कि डिपार्टमेंट की तरफ से, Bro Gref की तरफ से पेपर लीक होने का जो मुद्दा है अभी उसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है कि पेपर आपका लीक हुआ है। अब जो पेपर है कुछ बच्चों के सामने ज़रूर आया है, हमने भी पेपर देखा है, लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि पेपर जो है ना वो आपका पेपर कंडक्ट होने के दौरान या फिर कंडक्ट होने से पहले ही आपका आउट हो गया है। हो भी सकता है कि पेपर जब आपका कंप्लीट हो गया हो उसके बाद जो आपका पेपर है वो बाहर गया हो। ओके, तो फिलहाल में जो अपडेट है वो आपको मैं बता देता हूं कि जो पेपर है बिल्कुल आपका आउट हुआ है, लेकिन ये नहीं बोल सकते कि वो एग्ज़ाम से पहले या फिर एग्ज़ाम के दौरान आउट किया गया है। तो यहाँ पर अब इस बात के ऊपर हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि पेपर आपका कैंसिल हो सकता है। अगर पेपर आपका लीक नहीं हुआ है, अगर इस बार धांधली नहीं हुई है तो पेपर कैंसिल आपका नहीं होगा। अब तक पेपर कैंसिल होने का एक परसेंट भी यहाँ पर अपडेट नहीं है।
आने वाले समय में पेपर कैंसिल भी हो सकता है अगर लीक हुआ होगा तो, लेकिन जो आगे की जानकारी होगी वो आपको हम आगे देंगे। फिलहाल में जिस डेट को मैं आपकी वीडियो बना रहा हूं उस डेट तक यहाँ पर 21 दिसंबर की तारीख मैं आपको बता रहा हूं कि पेपर कैंसिल होने की कोई भी एक परसेंट भी अपडेट नहीं है। अब आगे क्या अपडेट होगी वो तो टाइम बताएगा, लेकिन इस टाइम तक जिन बच्चों का एग्जाम अच्छा गया है बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, इस टाइम तक आपके पेपर कैंसिल होने के कोई भी चांस नहीं है। ओके, तो यहाँ पर देखिए ये आपकी जानकारी है कि जो पेपर लीक हुआ है उसकी जांच पड़ताल होनी बाकी है। जैसे ही आपकी पूरी जांच पड़ताल हो जाती है उसके बाद रिजल्ट क्या आएगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, बस आप चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। अब अगर बात करें कि अगर पेपर आपका कैंसिल नहीं हुआ है तो रिजल्ट कब तक आ सकता है। जो ड्राइवर इंजन स्टडी का रिजल्ट है वो तो बिना किसी शक के आपका जनवरी में आ जाएगा, जिसकी टोटल चार सौ निन्यानवे पोस्ट हैं। बिना किसी शक के जनवरी में हंड्रेड परसेंट ड्राइवर इंजन स्टडी का रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन जो एसकेटी का रिजल्ट है मैं इसको थोड़ा सा रोक कर बताना चाहूँगा, जब तक आपकी जांच पड़ताल नहीं हो जाती है, जब तक कोई लास्ट सॉल्यूशन नहीं निकल जाता है, उस टाइम तक रिजल्ट का आप वेट कीजिए। इसके मैं तारीख आपको अभी नहीं बता सकता क्योंकि जांच पड़ताल होगी उसके बाद रिजल्ट क्या आता है वो आपका जो है यहाँ पर डाटा डिसाइड करेगा कि आगे का क्या रहने वाला है। ओके, तो एसकेटी के बारे में फ़िलहाल तक जो अपडेट है कि पेपर लीक आपका जो हुआ है वो बिल्कुल कंफर्म नहीं कह सकते कि एग्ज़ाम से पहले फिर एग्ज़ाम के दौरान हुआ है। जो आपकी प्रोसेस है वो वेरिफिकेशन की जैसे कंप्लीट होती है क्या रिजल्ट उसका आता है वो आपको हम बता देंगे। अब दोनों ही पोस्ट का मान लीजिए अच्छी तरह से रिजल्ट आपका आउट हो जाता है तो जो नेक्स्ट प्रोसेस है दोनों पोस्ट में फिजिकल आपकी होगी both SKT and driver engine static के लिए, जो कि आपकी वन मिल रेस होने वाली है। टाइम आपको मिलेगा टोटल दस मिनट का। याद रखिएगा ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर की है, यानी मेरिट में कोई भी इसका वेटेज आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको ये पास करनी है। और यहाँ पर देखिएगा जो आपकी एसकेटी की पोस्ट है इसमें आपको पता होगा, बार बार आपको हमने बताया है कि इसमें कोई भी आपका स्किल टेस्ट है या फिर ट्रेड टेस्ट नहीं होता है। डायरेक्ट आपकी फिजिकल होगी जिसमें आपका डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और प्लस में आपका जो मेडिकल है वो भी कंडक्ट किया जाएगा। और जो आपका रिटन एग्जाम हुआ है सौ नंबर का उसी के आधार पर जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो आपकी आउट की जाएगी। ओके, तो जो एसकेटी वाले कैंडिडेट हैं बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, अगर फिजिकल मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये अच्छे से आप क्लियर कर लेंगे तो आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। ओके, लेकिन जो ड्राइवर इन स्टैटिक वाले कैंडिडेट हैं वो याद रखिएगा कि ये आपके तीन ऐसे टॉपिक हैं जिनके ऊपर आपका ट्रेड टेस्ट कंडक्ट होने वाला है। और ट्रेड टेस्ट में आपको हमने बताया है कि ऐसा नहीं होता कि सब कुछ आपको वहाँ पर करके दिखाना है। जितना आपसे पूछा जाए, आपसे करने के लिए कहा जाए, उसका अगर 40% भी आप कर देते हैं, यानी कि ट्रेड टेस्ट में मात्र 40% नंबर भी अगर आप लाते हैं तो ट्रेड टेस्ट आपका क्वालिफाई माना जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपका ड्राइवर इंजन स्टैटिक में identification of engine parts of static engine, identification of oils या फिर लुब्रिकेंट्स, आइडेंटिफिकेशन ऑफ टूल्स या फिर इक्विपमेंट्स, ये सभी टॉपिक आपके ट्रेड टेस्ट में आने वाले हैं। बाकी जो आपकी फिजिकल होगी, जो मेडिकल होगा, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वो भी आप सबका होने वाला है। तो इन सब के लिए तैयार रहिएगा, अच्छे से अपनी तैयारी कीजिएगा। जो आपके हाथ में था एग्जाम की तैयारी करना, एग्जाम देना, वो सब आप कर चुके हैं। अब इस नेक्स्ट प्रोसेस के ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। बाकी जो भी आपके नेक्स्ट अपडेट होगी वो आपको हम बताते रहेंगे। ओके, और देखिए आगे कुछ भी हो सकता है एसकेटी के एग्जाम के साथ, मैं आगे की गारंटी नहीं लेता, लेकिन 21 दिसंबर की जो अपडेट है वो मैंने आपको बता दी है। अब आगे जो अपडेट होगी, एग्जाम कैंसिल होगा या फिर नहीं होगा, वो मैं आपको आगे बताता रहूँगा। इस अपडेट को यहाँ पर इस डेट तक आप फिक्स मानिएगा। ओके, तो जानकारी कैसे लगी ज़रूर बताइएगा। और जिन बच्चों का एग्जाम अच्छा गया है निश्चिंत रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जिनका एग्जाम अच्छा नहीं गया वो आप जो है डीमोटिवेट मत होइएगा। लाइफ में क्या पता आपके लिए कौन सी चीज़ें बहुत ही बेहतर लिख रखी हो, ठीक है। तो डीमोटिवेट कभी भी नहीं होना है, हमेशा तैयारी में लगे रहना है। बाकी जो अपडेट होगी उसके लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, टाइम पर आपको सभी अपडेट दे देंगे। ओके, जय हिंद।